हे वल्कम बैक टो दे वीडियो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ बेस्ट 5G स्मार्टफुन के बारे में जिसे आप 13,000 के आसपास बाई कर सकते हैं इस रेंज में जो भी सबसे अच्छे एन वेल्यू फोर मनी स्मार्टफुन है हम उन्हीं विद ओय स्मार्टफुन के बड़ी बैटरी एंड फास्ट चार्जिंग का सुपर्ट होगा ही इसके अलावा 120 हर्ट वाला है एंड पाउसल 5G चिपसेट भी तो फीचर्स वाइस बहुत ही अच्छा रहने वाला है यह पांचोई स्मार्टफुन मैं आपको इन पांचोई स स्मार्टफुन को ओवरॉल स्पैसिविकेशन के बेशस पर रैंकिंग किया है तो हम शुरू करेंगे लास्ट के नमर से नमर 5 से नमर 5 पर पर हमने स्मार्टफुन रखा है इस फौन का डिजाइन बहुत ही अच्छा है क्योंकि ग्लास बैक्ट डिजाइन के साथ आता है बा and 199 gram weight है और हाँ IP53 की rating भी है तो overall design and build quality अच्छा रहेगा कुछ basic features के वारे में बात करें तो single speaker दिया गया है जिसके output अच्छी है and hybrid SIM slot का option है means 2 5G SIM या फिर एक SIM और एक memory card लगा पाएंगे biometric के लिए side fingerprint scanner है out of the box Android 13 मिलता है based on MIUI 14 2 plus 3 years का end of update मिलेगा future के अंदर और हाँ दोस्तों यह phone MIUI dollar के साथ आता है मतलब चुप कैसे call recording कर सकते हैं अब जानते हैं कुछ main features तो 5000 mAh की battery दी गई है जो की support करती है 18 watt fast charging को तो battery charge होने में थोरा सा समय लगेगा लेकिन battery backup अच्छा रहेगा बात करें डिस्प्ले के बारे में तो इस फॉन में लगा हुए 6.79 इंचेस की FHD प्लस IPS डिस्प्ले जो की 90 हजडी फेसिट के साथ आता है 240 हर्ट की touch sampling rate है और 550 nits तक की peak brightness मिल जाती है overall डिस्प्ले वाइस decent टाइप का रहेगा बड़ा सा डिस्प्ले है तो movies वगरा देखने के लिए सही है वैसे डिस्प्ले के ओपर konning gorilla glass का protection भी मिल जाता है खेर बात करें camera के बारे में तो back side में दो camera है जिसमें से primary sensor 50 megapixel का है और second camera 2 megapixel का है जो की depth camera है rear camera से flash d में 30 fps तक video record कर पाएंगे आगे की तरफ 8 megapixel की selfie है इस camera से flash d में 30 fps तक video record कर पाएंगे overall is one का camera performance decent टाइप कर रहेगा main camera लगवग ठीक ठाक performance निकाल कर दे देता है daylight में वैसे performance के बारे में बात करें तो is one में लगा हुए snapdragon 4 Gen 2 वाला 5G chipset यह chipset 4NM पर बना हुआ है इस पावर एफिशेंट है चार लाग से ऊपर अन्तूद उसको राता है इसके अलावा यूफस 2.2 वाला स्टोरेज और फॉर एक्स वाला रायम है तो यूज में परफॉर्मेंस आपको बिल्किल वीशू नहीं होगा लो टू मीडियम सेटिंग में गेमिंग वगरा भी कर सकते हैं कनेक्टिविटी के बारे में बात करें तो साथ 5G bands को सपोर्ट करता है यह फॉन 4G प्लस का सपोर्ट है ड्वेल वाइफाई आता है थाग पैकेज है चैक और कर सकते हैं यह प्रोजन कॉन्स वहीं बात करें फोर्थ नमर के स्मार्ट फॉन के बारे में तो नमर फॉर्ट पर जो हमने स्मार्ट फॉन रखाए यह एक आल्मोस्ट और रांडर पैकेज है दोस्तों इस फोन का नाम है रियल मीड ट्वेल एक्स 5 जी रिसंट्ली लॉंच वा यह फॉन एंद 12-13000 के बीच में यह फॉन भी आपको मिली जाएगा चली जल्दी से डिटेल में जानते हैं स्टार्ट कर लेते हैं डिजाइन और बिल क्वालिटी से तो डिजाइन बाइस बहुत ही अचा रहेगा प्रीमिम डिजाइन के साथ आ सेम टाइम पर लगा सकते हैं बाइमेटरिक के लिए साइट फिंगर्बल स्कैनर है आप अब दो बॉक्स एंडोड 14 के साथ आता है यह फॉन बेस्ट ओन रियल्म युवाई 5.0 एंड फ्यूचर में टू प्लस थ्री यर्स का एंडोड अपडेट मिलेगा प्ले स्टोर से ओ सब्सक्राइब लगावाई 6172 इंचेस की फ्लेजडी प्लस IPS डिस्प्लेइ जो की 120 हजडी फिसर्ट के साथ आता है 240 हर्ट की टस्ट अंबिंग डेट है और 950 नीट्स तक की पीक ब्रैटनेस मिल जाती है बड़ा सा डिस्प्लेइगा बड़ा सा डिस्प्लेइग है और सब्सक्राइब कर सकते हैं आगे की तरफ एट मिगापकिसल की सेल्फी है इस कैमरे से भी फ्लेजडी में 30 फ्लेज तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं ओवरोल कैमरा प्रफॉर्मेंस भी अच्छा रहेगा रियर कैमरा काफी अच्छे से परफॉर्म कर लेता है लगवाग सब्सक्राइब कर सकते हैं किनेक्टिविटी की बात करें तो नौ 5G बैंट करता है यह फॉर्टी प्लेस का सब्सक्राइब कर सकते हैं तो प्रैस के बारे में तो चार एक्सुटाइस के लिए 12,000 रुपे एडिशनली बैंक डिस्कांट वेगरा भी मिल जाएगा आपको तो प्रैस की साफ से देखा जाए तो सब्सक्राइब कर सकते हैं यह प्रोजन कॉंस बात करें तीसरे नमर के स्मार्टफोन के बारे में तो नमर 3 पर हमने स्मार्टफोन रखा है यह फॉन गेमिंग के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा बाकि बैटरी वेकाप और डिजाइन भ तो डिजाइन वेज अच्छा रहेगा औल्दो कंप्लीट प्लास्टिक बिल्ट पर बना हुआ है एट एमेम की थिकनेस एन वन इंटीन ग्राम वेट है एन आइपि 64 की रेटिंग दी गई है तो ओवरोल डिजाइन एन बिल क्वालिटी काफी सही है कुछ बेसिक फीचर के बारे में बात करें तो ड्वेल स्टीरियों स्पीकर मिलता है जिसके आटपुट सही है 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 बाइमेंटरी के लिए साइड फिंगबें स्कैनर है आट ऑप दो बॉक्स एंडोट 14 मिलता है बिस्टों फंटेच ओएस 14 एंड टू प्लस थ्री यर्स का एंड़ोड मिलेगा फ् के साथ ही कुछ मेन फीचर्स के बारे में बात करें तो 6000 मिली एंपेर की बड़ी बैटरी दी गई है जो कि सुपोर्ट करती है 44 वोट फास चार्जिंग को एक दिन से ज्यादा का बैटरी वैक अप दे देगा यह फोन आपको डिस्प्ले की बात करें तो इस फॉन में लगा संसर 50 Megapixel का है और 2 Megapixel का है और यह देप्थ कैमरा है रियर कैमरे से 4K में 30 fps तक वीडियो रिकॉर्ट कर सकते हैं आगे की तरफ 8 Megapixel की सेलफी है इस कैमरे से Full HD में 30 fps तक वीडियो रिकॉर्ट कर सकते हैं ओपरोल इस फॉन का जो मेन कैमरा है वह लगवग ठीक ठाक है लगवग सारे पांच लाग के आसपास अंतुदू स्कोर आता है साथ में यूफस 2.2 वाले स्टोरेज एनल्पी टीडियर 4x वाला रहम है सो नॉर्माल यूज में परफॉर्मेंस आपको विल्कॉल वीशू नहीं होगा चिपसेट को अच्छे से उप्टिमाइज कर रख रहे हैं और 618 के लिए पंदरहजार रुपए परसनली मैं आपको सजेस्ट करना चाहूंगा एट लिस्ट शेजी परेम बला लेना जो भी फोन लेना तो अगर आपको एक परफोर्मेंस एंडिक स्मार्टफून चाहिए और बैटरी और क्यामरा भी सही हो तो इस फोन के नाम है सैंसेंग गलाक्सी एफ 34 5G राट नाव 12-13000 की बीच में मिल जाएगा यह फॉन इस प्राइस पर बहुत ही अच्छा पैकेज है चलिए जल्दी से डिटेल में जानते हैं स्टार्ट करते हैं डिजाइन और बिल्ड कॉलिटी से तो डिजाइन वाइज सिंपल सा है ल सब्सक्राइब को सब्सक्राइब जाते हैं अब जानते हैं कुछ में फीचर तो 6000 मिली एंपेर की बड़ी बैटरी लगी हुई है और साथ महीं 25 वर्ट फार्ट चार्जिंग का सुपर्ट मिलता है तो बैटरी को चार्ज होने में थोड़ा से समय लगेगा लेकिन बैटरी सब्सक्राइब दे देगा वैसे ध्यान रहे बॉक्स के अंदर अड़ाप्टर नहीं मिलेगा बात करें डिस्प्ले के बारे में तो इस पन में लगा हुए 6.5 इंचेस की फ्लेश डी प्लस सूपर एमोलेड डिस्प्ले जो की 120 हर्ट डिफिस्ट के साथ आता है 240 हर्ट की ट अल्टर वैड के लिए बागी मेकरू केमरा भी मिल जाएगा रिर केमरे से 4K में 30 एफिस टक विडियो रिकॉड कर सकते हैं आगे कि तरह 13 मेकर शल्फिय है इस केमरे से फ्लेश डे में 30 एफिस तक विडियो रिकॉड कर सकते हैं ओफर एल इसमान का कैमरा प्रफॉमेंस अंतुद उसको राता है, साथ महीं UFS 2.2 वेले स्टोरेज, NLP DDR 4X वेले रैम है, तो नॉर्मल यूजस में परफॉर्मेंस से आपको ज्यादा इशू नहीं होगा, casual gaming वेगरा भी कर सकते हैं, लेकिन heavy यूज़ करने पर, ये फोन हलका फूल का lag वेगरा कर सकता है, और heat भी कर सकता है, connectivity की बात करें, तो 12 5G bands को support करता है ये फोन, 4G plus का support मिल जाएगा, dual band Wi-Fi आता है, Wi-Fi calling है, and Bluetooth 5.3 वर्जन का support है, also NFC भी है, प्रेजिंग की बात करें, तो फिलाल 628 के लिए लगवग 13,000 रुपे है, फिलिप काट के उपर, तो 13,000 की साब से देखोगे, तो ये एक value for money phone है, लगवग सारी features मिल रहा है, बस performance आपको थोड़ा सा compromise करना पड़ेगा, बाकी बहुत ही कमाल का phone रहेगा ये, ये रेफ प्रोजन का उन साब पड़ सकते हैं, बात कर लेते हैं, last smartphone के बारे में, तो नमर वन पर जो हमने smartphone रख है, अगेन ये भी एक all-rounder package रहेगा, मैं बात कर रहा हूं, मोटो G64 5G के बारे में, 13,000 के something ये phone भी आपको मिल ही जाएगा, एन इस प्रैस्टोन पर देखा जाएगा, तो ये भी एक all-rounder package है, चलिए जल्दी से detail में जानते हैं, स्टार्ट करते हैं, डिजाइन और build quality से, तो design-wise simple सा रहेगा, build quality study है, complete plastic build पर बना हुआ है, 8.9 mm के thickness, and 192 gram weight है, IP52 की rating में मिल जाती है, तो overall design and build quality अच्छा रहेगा, कुछ basic features के बारे में बात करें, तो dual stereo speaker मिलता है, Dolby Atmos वाला, and speaker के output अच्छी है, hybrid SIM slot को option है, means 2 5G SIM या फिर एक SIM रख memory card लगा पाएंगे, तो software neat and clean मिलेगा, also one plus three years का end of update मिलेगा future के अंदर, अब बात करते हैं कुछ main features के बारे में, तो 6000 mAh की बड़ी battery दी गई है, और साथ मही 33W fast charging का support मिलता है, नॉर्मल यूज में एक जिन से ज़्यादा का battery backup मिल जाएगा, डिस्पले की बात करें, तो इस फ़र्म में लगा हुए 6.5 इंचेस की full HD plus IPS डिस्पले, जो की 120Hz refresh rate के साथ आता है, 240Hz की touch sampling rate है, और 560 nits की peak brightness दी गई है, ओवरोल डिस्पले वाज ठीक ठाक रहेगा, पैनल की quality अच्छी है, हाला की IPS पैनल है, लेकिन stereo speaker है, तो movies वगरे देखने के लिए सही रहेगा, camera की बात करें, तो back set में दो camera मिलता है, जिसमें से primary sensor 50MP का है, जो की OS support के साथ भी आता है, और 8MP का ultra wide lens भी है, rear camera से full HD में 60fps तक video record कर सकते हैं, आगे के तरब 16MP की selfie है, इस camera से full HD में 30fps तक video record कर पाएंगे, overall camera performance ठीक ठाक रहेगा, decent app कर रहेगा, OS होने के विज़े से low light camera performance अच्छा है, camera साब को ज़्यादा निराशा नहीं होगी, performance के लिए spawn में लगा हुए, brand new MediaTek Dimensity 7025 वाला 5G chipset, जो की 6NM पर बना हुआ है, अल्मुस्ट 5 लाक यास पास अन्तुद स्कोर आता है, इसके अलावा, UFS 2.2 वाले स्टोरेज, NLP DDR 4X वाला रैम है, तो performance वाइज अच्छा रहने वाला है, chipset काफी capable है, casual level की gaming वेगारा भी कर सकते हैं, connectivity की बात करें, तो 14 5G bands का सपोर्ट करता है ये phone, इसके साथ ही मैं आपको मिलता हूँ, नेक्स्ट वीडियो में,